नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel rainy किचन में। आज मैं आपके साथ घर पे नारियल के बुरादे बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। लेकिन उससे पहले अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आज मैं यहाँ दो नारियल ले रही हूँ, ये साइज़ में थोड़े छोटे हैं। मैंने इनकी जटाई और छील ली है। ये कच्चे नारियल हैं जिसमें पानी होता है, तो सबसे पहले हम इसका पानी निकाल लेंगे। नारियल का पानी निकालने का ये बहुत आसान तरीका है। नारियल में चेहरे नुमा तीन डॉट बने होते हैं, इन्हीं में से एक छेद ऐसा होता है जिसमें हम धारदार चीज़ या चाकू से छेद कर सकते हैं और बड़ी ही आसानी से इसका पानी निकाल सकते हैं बिना कुछ तोड़े फोड़े। अच्छा, आप मुझे कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा, क्या आपको इस तरीके के बारे में पता था? ये देखिए, इस नारियल का पूरा पानी इसमें कलेक्ट हो गया है और एक बूंद भी यहाँ वहाँ नहीं गिरा है। इसी तरह से मैं दूसरे नारियल का भी पानी इसी में कलेक्ट कर लूँगी। अब इस नारियल को मैं तोड़ लूँगी। आप कोई भारी चीज़ लेकर इसके ऊपर दो से तीन बार मारेंगे तो आप देखेंगे कि ये टूट गया है। मैं दोनों नारियल को इसी तरह तोड़ लूँगी और नारियल का सफ़ेद वाला पार्ट चाकू की मदद से उसके सेल से अलग कर लूँगी। यहाँ आप देख सकते हैं ये बड़ी आसानी से निकल जाता है। चाकू की मदद लेंगे आप तो आपको इसे निकालने में ज़रा भी दिक्कत नहीं होगी। इसी तरह से मैं सारे नारियल को निकाल कर अलग रख लूँगी। यहाँ पे मैंने सारे नारियल को निकाल लिया है। अब मैं इसके ब्राउन वाले साइड को भी छील लूँगी। इसका ब्राउन वाला साइड छीलने में थोड़ा सा हार्ड जाता है। आप इसे एक अच्छे पीलर या चाकू से छील सकते हैं, लेकिन अगर इसके बुरादे बनाने में आपको इसका ब्राउन पार्ट से कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप इसे बिना छीले भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ एक बार चाकू से भी छील कर दिखाती हूँ। ये देखिए, अगर इसे छीलने के लिए आप एक धारदार अच्छी चाकू का इस्तेमाल करेंगे तो इसे छीलने में आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। इसी तरह से मैं बाकी के नारियल को भी छील के वॉश कर लूँगी और इसे रफली टुकड़ों में काट लूँगी। हमें इसे मिक्सर में ग्राइंड करना है, जिसके लिए ये पीसेस बहुत बड़े-बड़े हैं, इसलिए मैं इसे रफली काट रही हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं मैंने सारे नारियल को काट लिया है। अब इसे हम एक ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसमें तीन से चार चम्मच जितना पानी डालकर इसे ग्राइंड करेंगे। पानी डाल के ग्राइंड करने से ये बहुत अच्छे से फाइन ग्राइंड हो जाता है। यहाँ आप देख सकते हैं हमें कुछ ऐसा ही टेक्सचर चाहिए, लेकिन अगर आप मोटे बुरादे चाहते हैं तो आप इसे हल्का दरदरा ही रखिए।
अब एक कपड़े के मदद से इसमें जितना भी मॉइस्चर, पानी या दूध है उसे मैं निकाल लूँगी। इस पेस्ट को कपड़े में लपेट के गोल गोल घुमाते हुए अच्छे से निचोड़ लेंगे ताकि इसमें जो भी मॉइस्चर, पानी है वो सारा निकल जाए। ये देखिए, इसे ऐसे अच्छे से निचोड़ते हुए दबाना है।
ऐसा करने से नारियल का दूध इसमें कलेक्ट हो जाएगा। ये देखिए, यहाँ पे हमारा नारियल का दूध इकट्ठा हो गया है। और ये देखिए बुरादा कितना ड्राई लग रहा है। इस प्रोसेस को हम एक बार फिर रिपीट करेंगे ताकि इसमें बचा हुआ थोड़ा बहुत भी जो मिल्क है वो भी निकल जाए। गीले बुरादे को एक बार फिर मिक्सर में डाल के थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे अच्छे से ग्राइंड करेंगे और फिर से पहले बताए हुए तरीके से इसे निचोड़ लेंगे। ये घर पे बनाया हुआ प्योर नारियल का दूध है जो मार्केट में बहुत ही महंगे मिलते हैं। इसे आप स्मूदी, खीर, पुडिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो गीला नारियल का बुरादा निकला है उसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
और हाथ से इसे अलग-अलग कर लेंगे। और ये चेक भी करते रहेंगे कि इसमें कोई बड़ी गुठलियाँ तो नहीं है, जो कि अक्सर एक दो गुठलियाँ इसमें रह ही जाती हैं। लेकिन जब आप इसे हाथ से ऐसे चेक करते हैं तो आपके हाथों में ऐसी गुठलियाँ फंसती हैं, ये आप देख सकते हैं। अभी ये बुरादे थोड़े गीले हैं, इसे लंबे समय तक चलाने के लिए हमें इसे अच्छे से ड्राई करना होगा, जिसके लिए हम एक कढ़ाई लेंगे जिसमें ये गीले बुरादे को ट्रांसफ़र कर देंगे और धीमी आंच में इसे चलाते हुए सुखाएंगे। हमें इसे सुखाने के लिए कभी भी हाई फ्लेम नहीं करना है। ऐसा करने से बुरादे का रंग चेंज होने लगेगा और ये गहरे रंग का होने लगेगा, जो हमें नहीं चाहिए। इसे बीच-बीच में चलाते रहना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये कढ़ाई के तले में चिपक सकते हैं। इन्हें ड्राई करने में आपको पाँच से सात मिनट का ही टाइम लगेगा। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि बुरादे अच्छे से ड्राई हो गए हैं और ये खुले-खुले से बनकर तैयार हुए हैं। इसे अब मैं प्लेट में निकाल कर ठंडा कर ले रही हूँ। मैं आपको चम्मच से गिरा के दिखाती हूँ ये कितने खुले-खुले बने हैं। मैं आपको इसका क्लोजअप दिखाती हूँ, ये आप देख सकते हैं। ये इतने अच्छे और ड्राई बने हैं कि इसे आप फ्रिज से बाहर एक महीने तक ईजिली स्टोर कर सकते हैं। इसे आप एयर टाइट डब्बे में ही स्टोर करें। आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। एक बार आप घर पे इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई करें और अपना रिव्यू मेरे साथ शेयर करें। Thanks for watching.